अपने ही पिता की संपत्ती पाने के लिए लगा रही न्याय की गोहार गोंडा 16 सितंबर पिता की इकलोती संतान पिता के अंतिम संसकार में भी नहीं हो पाई शामिल पडोसी धन हडपने की नियत से मृतक की इकलोती वारिस सूर्य पता को पडोसी कर रहे हैं प्रतारित गई और उनके संपुर्ण संपत्ति पर विपक्षियों ने अपना कबजा बना लिया घरों में लूटपाथ मचाते हुए बंद कर दिया ताला जिसकी शिकायत लेकर जब सुर्यपता संबंदित थाने पर जाती है तो उसे विपक्षियों दोरा मिल रही जानमाल की धमकी साथ थी ये भी कहते है कि मैंने दे दिया थाने में एक लाक रुपए मेरा पुलिस अब कुछ नहीं करेगी थाना इटिया थो पुलिस से पर तारित चुए पता ने लगाई पुलिस अध्यक्ष से गुहार और कहा कि विपक्षियों के विरुद दर्ज हो प्रतम सूचना रिपो आपके घर के कहा रहता है तो आपको बगा दिया थारा है तो जाओ भाग जाओ आपका क्या नाम है टाना कौन सा लगता है तो यह जो घ्रत नाख गटी तो आपने मामले की जानगारी टिया थाने वाले क्या कह रहे हैं थोग थाने वाले आप से पैसा माग रहा हैं? आपके नाम है? माज मीडिया के मा देम से सरकार से क्या मांग करना चाहिए? क्या चाहिती है क्या चाहिते हैं अपने बाप का धन लिया चाहित है आउसा अच्छा बस धन मिल्या है आप आज साब हम देख रहें कि स्पीड़ता के साथ आप अप्लिकेशन देने आए हैं आप कौन है मैं ओम परकास सुनकर एसे से अजवक्ता भी हूँ और अनसूचित जाद पिछावर्ग अलब संख्यक अखिल भारते परसंग यह मामला क्या है काजिला अध्यक्ष घूंडा मामला यह है कि यह पिड़ता है पिड़ता के पिता जी की एकलोती संतार और यह अपने पिता जी की सेवा सहाए घर पे रहकर के रमगड़िया गाओं में करती थी अचानक इसके बहु के पेट में दर्द हुआ पता चला इसके घर से तो यह लोग जो है यह चली आई तीन दिन के बाद जो है तीन दिन के बाद फोन आया इसके पास किसी से किसी ने फोन किया कि तुम्हारे पिता जी को जी के मिलत हो गई है और उनको अजुध्या ले कि कथन है तो उसे हिसाब से यह बता रहे कि अजुध्या में ले जा करके और जला दिये इसको सूचित नहीं किये और यह जब ठाने पर दर्खास दिया तो आज तक फाई यार दर्द नहीं किया गया यानि हमारा यह मनलब मनना है कि उनको इसके पिता जी को जला दिया गए और इसको बताया नहीं गया कि पीम नहीं हो पाई और इसको पूरा असंग्चा अपना भेक्ट करती है कि मेरे पिता जी को इनहीं लोगों ने मारा हैं और मार करके लास जलादिया जुद्धा में कि उसका प्रियम न होने पाए और इसको न्याई न मिल पाए तिकी आप अरिवक्ता विया अंसिति जाद के नेता भी हैं और आज समास्यवई भी हैं आप इस महिला की मदद कर रहे हैं कि इसको यह न्याई मिले कि जिसने मारा है जिसको यह अपना मतब कह रही है कि मार दिया है उसके खिलाब मुकदमा दर्स किया जाए उसे जेल भेजा जाए और पीरता को न्याय मिले और अगर यद न्याय नहीं मिलता है तो हम समास से भी होने के नाते इस जिलापर सासर की खिलाब बरत्मान सरकार के खिलाब हम लोग आंदोलन करेंगे